गैस वैसे और तमान समय में सापों के काटे जाने की घटना है बहुत अधिक मिल रही हैं ऐसे में यह कैसे पता करे की काटने वाले को किस प्रकार के सापने काटा है यानि की साप जहरीला है या फिर कम जहरीला है तो गैस आज हम आपको यही बताने वाले हैं गैस यदि सापने जहां काटा हो वहाँ यू का निसान हो या फिर एक सीधी लाइन हो तो आप समझे की जिस सापने काटा है वह कम जहरीला है लेकिन यदि काटे गए स्थान पर केवल दो दात के निसान ही हैं तो आप समझे की जहरीले सापने काटा है वैसे भारत में जहरीले सापों के काटने की 50% से अधिक घटनाए कोबरा और करैत के काटने से होती है गैस यदि आपको ये वीडियो इंफॉर्मेटिव लगी है तो प्लीज चैट सेक्शन में लिखना ना भूले और यदि चैनल पर आप नए है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए